बात आती है वाई Ncert, तो थोड़ा बहुत मैंने आपको पहले ही बता दिया, मैं और बताता हूं। हम लोग डिफरेंट बैचेस के अंदर पढ़ाते हैं, हम लोग डिफरेंट क्लासेस को पढ़ाते हैं और हर जगह हम लोग ये पाते हैं कि Ncert काफी इंपॉर्टेंट है, Ncert का काफी वेटेज है। अगर हम लोग बात करें अपने क्लास ट्वेल्थ बोर्ड की तो of course NCERT is the god over there, मतलब NCERT is everything over there. चाहे आपका सीबीएसई बोर्ड हो, चाहे आपका महाराष्ट्र बोर्ड हो, चाहे आपका राजस्थान बोर्ड हो, चाहे आपका यूपी बोर्ड हो, चाहे आपका एमपी बोर्ड हो, चाहे आपका वेस्ट बंगाल बोर्ड हो, आपका कोई भी बोर्ड हो, सभी बोर्ड्स का नॉर्मलाइजेशन करके सबको एक स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस दी जा चुकी है। बहुत पहले, आज से तीन साल पहले, आई थिंक 2017 में ये गाइडलाइन आ गई थी कि सबको Ncert को फॉलो करना है। मैं बात करूं 2017 में मैं आईएससी बोर्ड पढ़ा रहा था, ये भी एक आपका नेशनल बोर्ड है सीबीएसई जैसा ही, तो आईएससी बोर्ड में पढ़ा रहा था एक अपने कोचिंग के अंदर। सो आईएससी बोर्ड की किताबों में जहां पे एक चैप्टर खत्म होता था तो एक्सरसाइजेस के अंदर Ncert की एक्सरसाइज लगा के दी जानी स्टार्ट की गई। तो एक नॉर्मलाइजेशन किया गया है, सभी बोर्ड्स को ये बोला गया है कि आप Ncert को फॉलो करो, क्योंकि एक कंटेंट, सिमिलर कंटेंट सभी बच्चे पढ़ेंगे तभी कंपटीशन जो होगा वो इक्वल कंपटीशन माना जा सकता है, तभी उस कंपटीशन को बोलेंगे कि सबके लिए फेयर है, है ना। क्योंकि आप सभी को पता है कि अगर मैं neet के एग्जाम की बात करूं तो ये दुनिया को ये बात पता है कि बायो के अंदर 90 टू 95% क्वेश्चन में भी आई एम रॉन्ग, वो मेरे को तरुण sir, Manish Dubey sir, है ना, समाप्ति मैम और दीक्षा मैम और विश्वजीत सर ज्यादा करेक्ट समझा पाएंगे, बट जहां तक मुझे उनसे बात करके आज तक समझ में आया कि 90 से 95% एटलीस्ट जो क्वेश्चंस आते हैं neet के अंदर वो पूरे Ncert बेस्ड आते हैं। अगर मैं बात करूं jee मेंस की इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री की, तो मुझे तो ये रिपोर्ट किया जाता है कि sir 100% questions of JEE mains inorganic are from Ncert, और physical और ऑर्गेनिक में भी काफी बड़ा पार्ट Ncert का ही उठाया जाता है। तो चाहे हम बोर्ड्स की बात करें, चाहे अपने टॉप टू कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की, jee मेंस और neet की बात करें, सभी में कंप्लीटली Ncert पैटर्न को फॉलो किया जा रहा है और ये पैटर्न बढ़ता जा रहा है। पिछले तीन चार साल में ये चीज बढ़ी है। अगर neet की बात करें तो पहले पूरा Ncert बेस नहीं था, पर year by year, year by year क्या हो रहा है, डिपेंडेंस Ncert पे बढ़ रहा है। अब एनटीए या जो भी आपकी, आ, आपके जो भी, आ, एजुकेशन मिनिस्ट्री है वो ये चाहती है कि बच्चा Ncert पढ़ रहा है ना अपने बोर्ड के लिए, जो उसको किताब दी है वहीं से कंपटीशन बनाते हैं, बराबर का कंपटीशन रखते हैं, सब सेम मटेरियल पढ़ें, सबको बोल दिया Ncert पढ़ो, अब सब सेम कंपटीशन आए, है ना। ऐसा नहीं है कि कोई जाके बहुत महंगी कोचिंग में बहुत ही अलग किताबें पढ़ रहा है, एक्स्ट्रा मटेरियल सॉल्व कर रहा है, तो उसको वहां पे कुछ दूसरा बेनिफिट, ऑफ कोर्स उसका माइंड डेवलप होगा, क्वेश्चंस इजीली सॉल्व करेगा, बट क्वेश्चंस कहां से फ्रेम होंगे, Ncert से फ्रेम होंगे। So this is the importance of Ncert which is growing year by year, year by year. मैं अपने टीचिंग कैरियर में देखूं तो आज से पांच से छह साल पहले, छह साल पहले जब मैं पढ़ा रहा था कोचिंग में, तब, तब भी Ncert का वेटेज था, बट तब भी हम लोग रेफरेंस बुक्स पे बहुत फोकस करते थे। बट धीमे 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 क्या हो रहा है कि Ncert का वेटेज बढ़ता जा रहा है। So this Is the whole explanation why we are coming with Ncert वाला। चाहे आपका सीबीएसई बोर्ड हो, चाहे आपके डिफरेंट स्टेट बोर्ड्स हो, चाहे आपका jee मेंस का एग्जाम हो, चाहे आपका neet का एग्जाम हो, everywhere Ncert has a very strong weightage. और आप देखते होंगे कि कई जगह Ncert नहीं पढ़ाई जा रही। इवन हमारे बैचेस के अंदर भी कई बार हम लोग Ncert नहीं फॉलो करते। क्यों? क्योंकि हम लोग प्योरली फिर, फिर बात 90-95% की, फिर 100% की हो जाती है। तो रेफरेंस बुक्स भी पढ़ाया जाता है, मटेरियल पढ़ाया जाता है। बट बच्चे वहां पे भी हमसे कहते हैं सर Ncert का मुझे चैप्टर रिवाइज करना है। हाँ मुझे पता है सर वो आसान है, पर मेरे को रिवाइज करना है, मेरे को कॉन्टेंट चाहिए Ncert का। तो ये है for our paid subscribers, for our unpaid subscribers, for anyone out there, for anyone out there who supports this revolution or even doesn't support this revolution, will ultimately support this revolution. Ncert वाला channel is there, जहां पे होगा डेडिकेटेड पढ़ाई, जहां पे होगी डेडिकेटेड पढ़ाई और कुछ नहीं।